नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। और आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Realme company की P series का लेटेस्ट 5G smartphone जिसका नाम है Realme P2 Pro 5G। करेंगे आज इसकी अनबॉक्सिंग और देखेंगे कैसा रहेगा ये 5G phone आपके लिए। तो ये एक curved display वाला फोन है दोस्तों, और आजकल काफी ट्रेंडिंग में चल रहे हैं curved display फोन, और अब ये बीस हजार रुपए के अराउंड भी मिलने शुरू हो गए हैं। तो येलो कलर का ये बॉक्स आता है जिस पर ब्लैक फॉन्ट में सारी डिटेल्स को मेंशन किया हुआ है, लेकिन जो मोबाइल का डिजाइन है वो बॉक्स पर आपको कहीं भी नजर नहीं आएगा। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स को मेंशन किया है, जैसे कि इसमें स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू का फाइव जी चिपसेट मिलता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज की कर्व एमोलेड डिस्प्ले, 80 वोट का फास्ट चार्जर, 5200 mAh की बैटरी और सोनी 50 मेगापिक्सल ओएस कैमरा दिया गया है। ये हमारे पास ईगल ग्रे कलर वेरिएंट है दोस्तों, एट जीबी वन ट्वेंटी एट, और यहाँ पर बॉक्स में प्राइस लिखी हुई है पच्चीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, लेकिन आपको इतने में नहीं मिलेगा। अभी प्राइस आपको आगे बता दी जाएगी। सबसे पहले तो इसके बॉक्स कंटेंट पे नजर डालें तो एक सुरक्षा कवच मिल जाता है, वो भी ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का, काफी सॉफ्ट। हालांकि कलर चेंज कर देना चाहिए अब इन कवरों का, ये काफी जल्दी गंदे हो जाते हैं, फिर फेंक नहीं पड़ते हैं दोस्तों। इसके अलावा जो चार्जर अडेप्टर है वो आपको 80 वोट का सुपर वोक मिल जाता है। 19 मिनट में ही 50% फोन को चार्ज कर लेता है। ये भारी सा चार्जर सैमसंग का कॉपी लग रहा है, लेकिन सैमसंग तो 45 वोट तक का ही देता है। चार्जर को देख के तो सैमसंग का कॉपी लग रहा है ये पूरा का पूरा चार्जर, लेकिन सैमसंग का 45 वोट का आता है ऐसे टाइप में चार्जर। इसके बाद जो यूएसबी केबल है वो आपको व्हाइट कलर की type A to type C मिलती है, और ये सुपर वोक केबल है दोस्तों। और अब आते हैं काम की चीज जो है हमारा स्मार्टफोन, और स्मार्टफोन का फ्रंट लुक देखिए, पांच होल डिस्प्ले के साथ आता है। एक प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड इस पर लगा हुआ है। पूरी की पूरी डिस्प्ले जो है वो आपको curved देखने को मिलती है, और जो कि काफी कमाल की लग रही है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पर डिस्प्ले के कलर्स भी काफी बढ़िया हैं। ब्राइटनेस 100% कर लेते हैं। आप देखिए दोस्तों क्या ही कलर आपको इसके डिस्प्ले में मिलते हैं। ओ एल ई डी डिस्प्ले आपको इसमें दी गई है दोस्तों, फुल एच डी प्लस। इसके अलावा आपको यहाँ पर एस्पेक्ट रेशो ट्वेंटी टू नाइन का मिलेगा। इसका बैक पैनल आपको दिखाते हैं तो प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ काफी अच्छे पैटर्न में यहाँ पर डिजाइनिंग की गई है, जो कि लाइट के रिफ्लेक्शन में काफी चमकती हुई आपको नजर आ रही होगी। नीचे तो Realme की ब्रांडिंग की गई है। कॉर्नर इसके हल्के से कर भी रखे गए हैं। कैमरा मॉड्यूल तो यहाँ पर स्मार्ट वॉच भी शर्मा जाएगी। यहाँ पर काफी बड़ा कैमरा मॉड्यूल आपको देखने को मिलता है। इधर मेटल टाइप की फिनिशिंग और ये लेंस यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ा सा काफी ज्यादा उठा हुआ है। इसके अंदर आपको कैमरा लेंस नजर आएंगे। तीन कैमरा लग रहा होगा आपको, लेकिन मिलेंगे दो ही कैमरा जो कि काम के हैं। 50 मेगापिक्सल का तो आपको मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जो कि ओ I S Sony sensor के साथ आता है। साथ ही ultra wide angle camera 8 megapixel का दिया गया है। एलईडी फ्लैश लाइट आपको मिल जाती है और यहाँ पर एक शोपीस बनाया गया है। फ्रंट में तो मिलेगा आपको 32 पिक्सल का सेल्फी कैमरा। कॉर्नर इसके बहुत ही पतले आपको नजर आएंगे, जहां राइट साइड में पावर ऑन की वॉल्यूम रॉकर्स, ऊपर की side secondary mic noise cancellation के लिए प्लस स्पीकर पोर्ट दिया गया है। लेफ्ट साइड में कुछ भी नहीं मिलेगा। बॉटम साइड में SIM tray, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल दिया गया है, यानी कि इसमें आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिल जाता है। आते हैं फिर से डिस्प्ले पर, तो यहां पर जो रेजुलेशन है इसका ten eighty into two thousand four hundred twelve pixel का और पिक्सल डेंसिटी 394 पीपीआई की मिलती है। स्क्रीन प्रोडक्शन के लिए इसमें Corning Gorilla Glass B seven I का प्रोडक्शन दिया गया है। अब आप ये मत सोचना कि दोस्तों यहां पर इसकी जो डिस्प्ले है वो टूटेगी नहीं, टूट सकती है दोस्तों, नुकसान आपका होगा, कंपनी का कुछ नहीं, कंपनी बल्कि खुश हो जाएगी, चलो कोई तो फोल्डर लगाने आ जाएगा यहाँ पर। तो आप अपने प्रोटेक्शन के लिए एक अच्छा सा टेम्पर्ड ग्लास, curved display वाले टेम्पर्ड ग्लास मार्केट में आते हैं, बहुत हद तक सेफ्टी देते हैं दोस्तों। ये नहीं कि आप गोरिल्ला फोरिल्ला ग्लास के प्रोडक्शन पे ही डिपेंड रहो। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 93% का दिया गया है और स्क्रॉल अप करते ही सारे एप्लीकेशन आपको नजर आती है। कुछ एक प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी दिख रही है, चाहो तो आप इन्हें इंस्टॉल कर सकते हो। टच बहुत ही स्मूथ और फास्ट मिल जाता है। 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आ रही है इसकी डिस्प्ले। 161.34 मिलीमीटर इसकी हाइट है, 73.91 मिलीमीटर के विड्थ, 8.21 मिलीमीटर थिकनेस, 180 ग्राम का ये स्मार्टफोन जिसके अंदर 5200 एमएच की बैटरी लगी हुई है। दो कलर वेरिएंट में मिलेगा आपको ये स्मार्टफोन, फेरेट ग्रीन कलर और ईगल ग्रे कलर वेरिएंट। IP65 की रेटिंग मिली है स्मार्टफोन को, प्लस डस्ट प्रूफ भी है। इसके अलावा अब इसकी जो सेटिंग है इसे ओपन करके आपको दिखाएं तो सेटिंग का इंटरफेस नॉर्मल सभी Realme फोन जैसा ही आपको देखने को मिलेगा, कुछ भी ज्यादा कोई अंतर आपको नजर नहीं आएगा। अबाउट फोन सेक्शन में चलते हैं दोस्तों, तो यहां पर आपको Realme UI version 5.0 device name model name को मेंशन किया है, 128 जीबी का स्टोरेज जिसमें से 25 जीबी के अराउंड तो ऑलरेडी यूज हो रखा है, बाकी आपको फ्री मिल जाता है। एक्सपेंडेबल मेमोरी नहीं बढ़ा सकते आप इसमें, इसी से काम चलाना पड़ेगा। बात करें इसके प्रोसेसर की तो 2.4 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 7s जेन 2 का दिया गया है, जो बेस्ड है 4 एनएम के फैब्रिकेशन पर। एड्रीनो 710 के ग्राफिक मिलते हैं। अंतुतु स्कोर छह लाख सत्तर हजार के अराउंड चले जाता है। एट जीबी वेरिएंट है तो eight GB RAM plus four GB virtual RAM. Camera details को भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। एंड्रॉइड 14 पे रन कर रहा है ये स्मार्टफोन, 15 का अपडेट भी आपको दिया जाएगा, 2-3 साल की सिक्योरिटी अपडेट भी आपको इसमें मिल जाएंगे। रैम टाइप है L P D D R four X और स्टोरेज टाइप UFS 3.1 का दिया गया है, जो कि एक बढ़िया स्टोरेज टाइप माना जाता है। इसके अलावा अभी लास्ट में इसका कैमरा भी आपको दिखा देते हैं, जो है 50 मेगापिक्सल का कैमरा। तो बहुत ही कलरफुल है दोस्तों, कैमरा में कोई शक नहीं दोस्तों, काफी अच्छी क्लैरिटी है और काफी अच्छे कलर आपको देखने को मिल जाते हैं। प्लस 20x तक का जूम सपोर्ट भी आपको कैमरा में मिल जाता है और यहाँ पर अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी दिया गया है, तो जूम इन के साथ साथ जूम आउट भी तो आप कर सकते हैं 0.6 मेगापिक्सल तक। देखिए इसने कितना जूम आउट कर दिया है, मेरा जो सिल्वर प्ले बटन है वो भी यहाँ पर दिखना शुरू हो गया है, जबकि नॉर्मल मोड में आपको इतना ही दिखेगा। इसके अलावा वीडियो शूट करने के शौकीन हो आप, ब्लॉगिंग करते हो तो दोस्तों आप इससे कर पाओगे फुल एच डी, एच डी और फोर के में वीडियो रिकॉर्डिंग और फोर के में थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट और एच डी और फुल एच डी में आप थर्टी एफ पी एस के साथ साथ सिक्सटी एफ पी एस में भी वीडियो को शूट कर सकते हैं। स्ट्रीट मोड, नाइट मोड दिया गया है। इसके अलावा पोर्ट्रेट मोड सेटिंग में आपको pro panorama, high resolution film, slow motion, time lapse, long exposure, dual view video mode जिसमें फ्रंट और रियर कैमरा एक साथ ओपन हो जाते हैं और कुछ इस टाइप से भी आप वीडियो को शूट कर सकते हो। इसके अलावा अदर ऑप्शन में टिल्ट शिफ्ट और स्टेरी मोड दिया गया है और डॉक्यूमेंट स्कैनर भी आपको मिल जाता है। वहीं पर जो फ्रंट सेल्फी कैमरा जो थर्टी टू मेगापिक्सल का है, बहुत ही कलरफुल सेल्फी कैमरा आपको मिल जाता है फ्रंट कैमरा में। तो आपको जूम सपोर्ट उतना नहीं मिलता, लेकिन हल्का सा वाइड एंगल यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, आगे पीछे तो हो रहा है दोस्तों। तो फ्रंट कैमरा भी आपको बहुत ही कमाल का मिल जाता है और रियर कैमरा भी आपको बहुत ही कमाल का मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो स्मार्टफोन तो ठीक ठाक है। मैंने इससे वीडियो भी शूट करी थी, वीडियो क्वालिटी मुझे ज्यादा कोई खास नहीं लगी दोस्तों। जो कैमरा क्लैरिटी है वो थोड़ी फटी फटी सी आती है दोस्तों वीडियो बनाते टाइम। हो सकता है अच्छी लाइटिंग हो या फिर आपने थोड़ा बहुत अंदर आओ या फिर इंडोर अगर आप वीडियो शूट करते हो तब तो ठीक क्लैरिटी लगती है, लेकिन आउटडोर जो नेचर है उसको उतने अच्छे से ये जस्टिफाई नहीं कर पाता दोस्तों। थोड़ी सी वाइडनेस नॉइज काफी ज्यादा आ जाता है और वीडियो बनाते आप और वीडियो बनाते टाइम आप ओनली टेन एक्स तक ही जूम कर पाओगे। तो फ्रेंड्स अब आते हैं इसके प्राइस पर। तो मैंने इसे फ्लिपकार्ट की बिग बिलियन डे सेल में परचेज किया, ये मुझे पड़ा है उन्नीस हजार रुपए का। अभी फ्लिपकार्ट पर इसका प्राइस इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए हो रखा है, लेकिन प्राइस ऐसा नहीं है कि यही रहेगी, कई सेल आती रहती है दोस्तों जिसमें इसका प्राइस ड्रॉप फिर से हो सकता है। उन्नीस हजार रुपए से नीचे मिल रहा है तो खरीदने की सोचना, उससे ऊपर खर्च करने के लिए तो मैं बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि आप महा जबरदस्ती खरीदो ही खरीदो। इसे बाईस हजार रुपए में, इक्कीस हजार रुपए में, बीस हजार रुपए से कम का लायक का है दोस्तों, उससे ज्यादा का नहीं है दोस्तों।